हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं इस डिज़ाइन के बारे में। फ्रेंड्स, हम आपसे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये हमारे पास आज का जो डिज़ाइन है 40 फीट बाई 40 फीट का 6 रूम का बहुत ही शानदार मॉडल है। लो बजट का बहुत ही शानदार डिज़ाइन है। तो आज हम आपसे इसी डिज़ाइन के थ्री मॉडल के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये हमारे पास का थ्री में पूरा मॉडल रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बटन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास आज का जो डिज़ाइन है, आप जो डिज़ाइन देख रहे हैं स्क्रीन पे, यदि हम अपने डिज़ाइन की फ्रंट की बात करें तो 40 फीट का इसका फ्रंट है और डेप्थ की बात करें तो हमारे पास इसकी ये 40 फीट की ही हमारे पास इसकी डेप्थ रहेगी। मीन्स की 40 फीट बाई 40 फीट का ये हमारे पास अपना प्लॉट है। प्लॉट के फ्रंट साइड में रोड है और प्लॉट के राइट साइड में रोड है। टू साइड में हमारा ये इसका ये रोड रहने वाला है। प्लॉट के दोनों ही साइड में हमारा ये रोड रहेगा। प्लॉट के फ्रंट में भी रोड है, फ्रंट से हमने एंट्री दी हुई है। जो हमारा फ्रंट है उधर साइड से हमने एंट्री दी हुई है। आप इसको देखेंगे तो यहाँ से हमारे घर का मेन गेट रहेगा। ये हमारे घर का मेन गेट है। एलिवेशन डिज़ाइन की बात करें फ्रेंड्स, हम यदि इसके एलिवेशन की बात करें तो एलिवेशन हमारा बहुत ही शानदार है, एकदम लेटेस्ट मॉडल हमने इसको तैयार किया हुआ है। इसमें हमारी यदि फिनिशिंग की बात करें तो हमारा इसमें जो मोस्टली वर्क है वो हमारा पेंट फिनिश में हुआ है। इसमें मोस्टली वर्क हमारा पेंट फिनिश में किया हुआ है। ये हमारा पेंट फिनिश में हमारा वर्क रहने वाला है। इसके फ्रंट में और इसके साइड में, दोनों ही साइड में हमारा ये फ्रंट में और राइट साइड में पेंट फिनिश में मोस्टली वर्क हुआ है। तो ये हमारे पास अपना एलिवेशन है। अब हम बात करेंगे इसका इनसाइड थ्री डी प्लान के बारे में, जो कि इसके ग्राउंड फ्लोर की बात करेंगे। सबसे पहले ये हमारे पास अपने ग्राउंड फ्लोर का थ्री डी प्लान है। तो इसमें आप देखेंगे सबसे पहले हमारे घर की जो मेन एंट्री है वो हमारे पास यहाँ से रहेगी। ये हमारे घर का मेन गेट होगा। मेन गेट से जब इसमें आगे बढ़ेंगे तो हमें यहाँ पर मिलेगी पार्किंग। ये हमारे पास अपनी पार्किंग होगी, जिसमें हम अपनी बाइक वगैरह यहाँ पे बहुत आसानी से पार्क करा सकते हैं। ये हमारे पास अपना पार्किंग एरिया है। बाकी हमारे पास राइट साइड में यहाँ पर हमें थ्री फीट वाइड का एक पैसेज टाइप से रहेगा। ये हमारे पास अपना पैसेज रहेगा जो कि हमारे पास थ्री फीट वाइड का रहेगा। और ये हमारे पास जो पार्किंग है, पार्किंग से ही हमने यहाँ पर एक छोटा सा बरामदे का भी प्रोविजन रखा हुआ है। यहाँ पर हमारा बरामदा होगा और बरामदे से हमने घर के अंदर जाने के लिए यहाँ पर मेन डोर रखा हुआ है। ये हमारे घर का मेन डोर होगा। इस मेन डोर से हम अपने घर के अंदर एंटर करेंगे। तो इस मेन डोर से जब इसमें आगे बढ़ेंगे तो हमें यहाँ पर मिलने वाला है ये अपना डाइनिंग हॉल का डिज़ाइन यहाँ पर ये मिलने वाला है। ये हमारे पास अपना डाइनिंग हॉल रहेगा, जिसमें हमें यहाँ पर मिलेगा डाइनिंग टेबल का डिज़ाइन। और यहाँ पर हमने स्टेयरकेस को अप कराया हुआ है। यहाँ से जाने वाले हैं हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे। ये हमारे पास अपना स्टेयर्स का फ्रेंड्स यहाँ पर ये डिज़ाइन रहने वाला है।
बाकी फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पर मिलने वाला है अपना किचन का डिजाइन। ये हमारे पास अपना किचन रहेगा। किचन के अंदर आप देखेंगे काफ़ी बड़े साइज का हमारा किचन है। किचन में हमें यहाँ पर फ्रंट में एक विंडो भी मिलेगा, तो उस विंडो से ही हमारे अपने इस किचन का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। किचन के लिए हमने अटैच रखा हुआ है स्टोर रूम के साथ में। ये हमारे पास अपना एक स्टोर रूम रहेगा जो कि हमारे पास ये किचन के साथ में ही हमारा ये अटैच रहने वाला है। बाकी थ्री डी प्लान में आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पर मिलने वाला है ड्राइंग रूम का डिजाइन। ये हमारे पास अपना ड्राइंग रूम रहेगा। ड्राइंग रूम में हमारे पास इस बरामदे से ही हमने डोर रखा हुआ है। ये आपको जो डोर दिखाई दे रहा है, इस डोर से हम अपने ड्राइंग रूम में आ सकते हैं। मीन्स कि कोई भी गेस्ट वगैरह आता है तो गेस्ट वगैरह इसी बरामदे के थ्रू अपने इस ड्राइंग रूम में एंटर कर सकता है। ये हमारा ड्राइंग रूम रहेगा। ड्राइंग रूम के अंदर भी हमें दो विंडो मिलेंगी, तो दोनों विंडो से हमारे इस रूम का भी अच्छे तरीके से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारे पास रहने वाला है अपना ड्राइंग रूम का डिजाइन यहाँ पर ये मिलने वाला है। ड्राइंग रूम के लिए फ्रेंड्स हमने अटैच किया हुआ है टॉयलेट के साथ में। ये हमारे पास अपने एक अटैच टॉयलेट रहेगा जो कि ड्राइंग रूम के साथ में रहेगा। और ये जो हमारा टॉयलेट है इसके अंदर हमने बाथिंग एरिया को और टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। तो ये हमारे पास अपना टॉयलेट का यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा डिजाइन रहने वाला है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें मिलने वाला है ये बेडरूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारा बेडरूम होगा। बेडरूम के राइट साइड में हमें यहाँ पर एक विंडो मिलेगा, तो उस विंडो से ही हमारे अपने इस बेडरूम का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारे पास रहने वाला है अपना बेडरूम का डिजाइन यहाँ पर ये मिलने वाला है। बेडरूम के लिए फ्रेंड्स हमने अटैच किया हुआ है टॉयलेट के साथ में। ये हमारे पास अपना एक अटैच टॉयलेट रहेगा जो कि बेडरूम के साथ में रहेगा। और ये जो हमारा टॉयलेट है इसके अंदर हमने बाथिंग एरिया को टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर भी हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। टॉयलेट के फ्रेंड्स बैक साइड में हमें यहाँ पर एक डक्ट मिलेगा, तो ये जो फ्रेंड्स हमारा डक्ट होगा इस डक्ट के थ्रू हमारा ये जो टॉयलेट है इस टॉयलेट का वेंटिलेशन हमारा इसी डक्ट के थ्रू होता रहेगा। ये हमारे पास अपना जो डक्ट है। आगे बढ़ेंगे प्लान में तो आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर एक और बेडरूम मिलेगा। ये हमारे पास रहने वाला है अपना सेकंड नंबर का बेडरूम अपने इस फ्लोर का। और ये जो फ्रेंड्स हमारा बेडरूम है इस बेडरूम के साथ में भी हमारा एक अटैच टॉयलेट रहने वाला है। ये हमारा अटैच टॉयलेट रहेगा, साथ में हमारा ड्रेस एरिया भी इसके अंदर रहने वाला है। तो ये जो हमारा टॉयलेट है इसमें हमने बाथिंग एरिया को और टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर भी हमने कंबाइंड रखा हुआ है। और इस टॉयलेट के बैक साइड में भी हमें यहाँ पर एक डक्ट मिलेगा, तो ये जो हमारा डक्ट होगा इसी डक्ट से हमारे इस टॉयलेट का भी अच्छे तरीके से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये जो फ्रेंड्स हमारा डक्ट है इस डक्ट में हमारे पास इस वाले बेडरूम का विंडो रहेगा, तो इस विंडो से हमारे इस बेडरूम का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। इसी टाइप से हमारे पास ये जो डक्ट है इस डक्ट में भी हम अपने अंदर की साइड में यहाँ पर एक विंडो का प्रोविजन करना चाहें तो हम यहाँ पर भी एक विंडो का प्रोविजन कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स हमने ये स्टेयर्स को अप कराया हुआ है। यहाँ से जाने वाले हैं हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे। ये हमारे पास अपना स्टेयर्स रहेगा। तो कुछ इस तरीके से ये हमारे पास अपना थ्री डी में प्लान है, जिसमें हमारे पास अपने ग्राउंड फ्लोर में दो बेडरूम है, दो बेडरूम के साथ अटैच टॉयलेट है, एक ड्राइंग रूम है, ड्राइंग रूम के साथ में भी अटैच टॉयलेट है, एक हमारे पास अपना ये वॉशिंग एरिया है, या फिर आप यहाँ पे कॉमन बेसिन रखना चाहें तो कॉमन बेसिन भी रख सकते हैं। बड़े साइज का डाइनिंग एरिया है, डाइनिंग के साथ में हमारा स्टेयर्स है, फ्रंट में हमारा किचन है, किचन के साथ में स्टोर रूम है, और यहाँ पर हमारे पास एक पार्किंग है और पार्किंग के साथ में हमारा बरामदा है। तो कुछ इस तरीके से ये हमारे पास अपना थ्री डी में प्लान है अपने ग्राउंड फ्लोर का। अब हम बात करेंगे इसका फर्स्ट फ्लोर थ्री डी प्लान के बारे में।
ये फ्रेंड्स हमारे पास अपने फर्स्ट फ्लोर का थ्री प्लान है। तो फर्स्ट फ्लोर पर आप देखेंगे कि ये हमारे पास अपना स्टेयर्स रहेंगे, स्टेयर्स के थ्रू हम अपने फर्स्ट फ्लोर पर आएंगे। तो फर्स्ट फ्लोर पे आने पर हमारी जो एंट्री होने वाली है वो हमारी इस हॉल के अंदर होने वाली है। ये हमारे पास अपना फर्स्ट फ्लोर पे हॉल मिलेगा और यहाँ पर मिलेगा हमें एक छोटा सा पेंट्री एरिया। ये हमारे पास अपना फर्स्ट फ्लोर पे एक छोटा सा पेंट्री एरिया मिलने वाला है। यहाँ पर हमारा पेंट्री एरिया है। फर्स्ट फ्लोर पे हमें यहाँ पर मिलने वाला है एक बड़े साइज का हमारा ये बरामदा टाइप का मिलेगा, जो कि हमारे पास से थोड़ा सा ओपन भी रहने वाला है और थोड़ा हमारा कवर्ड भी रहेगा। तो यहाँ पर हमारा ये फ्रंट में एक बरामदा हमारे यहाँ पर मिलने वाला है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें मिलेगा बेडरूम का डिजाइन। ये हमारे पास अपने फर्स्ट फ्लोर का बेडरूम रहेगा। यदि आप फर्स्ट फ्लोर पे एज ए इसको ड्राइंग रूम यूज करना चाहें तो आप इसको फर्स्ट फ्लोर पे एज ए अपने ड्राइंग रूम यूज कर सकते हैं। बाकी हमारे पास यहाँ पर ये बेडरूम हमारा रहने वाला है। बेडरूम के साथ में या फिर आप बोल सकते हैं ड्राइंग रूम के साथ में यहाँ पर भी हमारे पास एक अटैच टॉयलेट रहेगा। ये हमारा अटैच टॉयलेट है और इस टॉयलेट के अंदर हमने बाथिंग एरिया को और टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर भी हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे फ्रेंड्स कि हमें यहाँ पर एक और बेडरूम मिलेगा अपने फर्स्ट फ्लोर पे और इस बेडरूम के अंदर आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर एक विंडो मिलेगा। तो इस विंडो से ही हमारे इस बेडरूम का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये जो फ्रेंड्स हमारा बेडरूम है, इस बेडरूम के साथ में हमारा अटैच टॉयलेट रहने वाला है। ये हमारा अटैच टॉयलेट रहेगा जो कि हमारा इस वाले बेडरूम के साथ में रहेगा। और ये जो हमारा टॉयलेट है इसके अंदर भी हमने बाथिंग एरिया को टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर भी हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। फर्स्ट फ्लोर पे फ्रेंड्स हमें यहाँ पर एक थर्ड नंबर बेडरूम मिलेगा। ये हमारे पास अपना तीसरे नंबर का बेडरूम होगा और इस बेडरूम में आप देखेंगे कि हमारे पास ये अटैच टॉयलेट रहेगा इस बेडरूम के साथ में। और ये जो हमारा टॉयलेट है इसके अंदर हमने बाथिंग एरिया को और टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। तो ये हमारे पास अपना टॉयलेट का डिजाइन रहेगा जो कि हमारा इस वाले बेडरूम के साथ में रहेगा। ये हमारे पास अपना डक्ट है। डक्ट में हमारे पास ये हमारे पास वेंटिलेटर रहेगा जिससे हमारे इस टॉयलेट का वेंटिलेशन होता रहेगा और ये हमारे पास विंडो रहेगा जिससे हमारे इस बेडरूम का भी वेंटिलेशन होता रहेगा। तो कुछ इस तरीके से ये फ्रेंड्स हमारे पास अपना थ्री डी में प्लान है अपने फर्स्ट फ्लोर का, जो कि आपको ये भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। काफ़ी शानदार हमारा प्लान है, आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। फर्स्ट फ्लोर पे भी हमारे पास इसमें तीन टॉयलेट हैं और तीन ही रूम हैं। और जो हमारा ग्राउंड फ्लोर है, ग्राउंड फ्लोर में हमारे पास इसमें तीन टॉयलेट हैं और तीन ही रूम है। तो हमारे पास इसमें टोटल छः रूम है और छः रूम के साथ हमारे अटैच टॉयलेट हैं। तो यही फ्रेंड्स हमारा आज का ग्राउंड फ्लोर का फर्स्ट फ्लोर का थ्री डी प्लान है और ये हमारा पास अपना एलिवेशन डिजाइन है जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, आप इसको देख सकते हैं। ये हमारा कुछ इस तरीके से बरामदे का डिजाइन रहने वाला है। ये हमारे पास अपना थ्री फीट का यहाँ पर हमारी बालकनी रहेगी। अपने फर्स्ट फ्लोर की स्लैब बोल सकते हैं या फिर सेकंड फ्लोर पे बोल सकते हैं। सेकंड फ्लोर पे हमारे पास इसमें थ्री फीट की बालकनी रहेगी और यहाँ पर हमारे पास ये ओपन टाइप से हमारा बरामदा रहेगा। कुछ इस तरीके से इसका प्लान किया हुआ है हमने। और राइट साइड में हमने यहाँ पर एक थ्री फीट का स्पेस रखा हुआ है। बाकी हमने वॉल पे पूरा पेंट फिनिश में हमने इसको तैयार किया हुआ है। पूरा पेंट फिनिश में हमारा मॉडल है। ये हमारा एलिवेशन है। एलिवेशन में हमने यहाँ पर ग्लास की रेलिंग का यूज किया हुआ है। यहाँ पर भी हमने ग्लास की रेलिंग का ही यूज किया हुआ है। ये हमने इसमें टाइल की फिनिशिंग दी हुई है जो कि ग्रुप काट के हमने इसमें टाइल की फिनिशिंग दी हुई है। बाकी हमारे पास ये ममटी का डिजाइन रहने वाला है। ये हमारी ममटी का डिजाइन है। तो यही फ्रेंड्स हमारा आज का मॉडल है, आज का डिज़ाइन है। डिज़ाइन आपको ये कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया होगा।
यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लान के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।